जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा, जैसा कि आप पीछे बोर्ड पर देख रहे हैं। ये जानकारियां आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखेगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। चलते हैं दोस्तों पहली जानकारी की तरफ। पहली जानकारी है commutation को लेके। दोस्तों department of finance government of Punjab की तरफ से एक लेटर जारी करा गया है पेंशनर्स के लिए जो पंजाब के हैं, जो उनकी रिकवरी हो रही है पेंशन में से commutation की, उसे बंद करने के लिए, जो आगे की रिकवरी हो रही है। जैसा आपको पता है पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट का एक दोस्तों केस भी चल रहा है, हालांकि उसका भी फैसला नहीं हुआ है, लेकिन उससे पहले कई डिपार्टमेंट ने अपने ऑर्डर निकाले हैं ताकि जो पेंशनर का जो रिकवरी हो रही है उसे बंद किया जा सके commutation की। दोस्तों अगर आपको भी इसका फायदा लेना है तो आपको कोर्ट केस करना पड़ेगा, तभी आपको उसका फायदा मिल पाएगा और जो आपके आगे की रिकवरी हो रही है वो फिर बंद हो पाएगी। हालांकि दोस्तों ये जो ऑर्डर है, ये लेटर है, ये सिर्फ अभी स्टेट के पेंशनर के लिए, जो केंद्र सरकार के पेंशनर्स हैं उनके लिए अभी ये अप्लाई नहीं होगा। अभी सिर्फ जो स्टेट के पेंशनर है उन्हीं के लिए दोस्तों ऑर्डर निकल रहे हैं, चाहे वो पंजाब हो, हरियाणा हो या फिर कहीं और हो। केंद्र पे अभी ये ऑर्डर अप्लाई नहीं होगा जो केंद्र के पेंशनर्स हैं। दोस्तों अच्छा फैसला है, अच्छा लेटर है, सिर्फ स्टेट के पेंशनर के लिए, जो आगे की रिकवरी हो रही है वो उनकी बंद कर दी जाएगी। तो दोस्तों एक ये फैसला आप अपने पास भी रख सकते हैं, फ्यूचर के रेफरेंस के लिए आप ये लेटर मेरे से ले सकते हैं। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों एक यहाँ पे खबर आई है पेपर में, जिसमें निर्मला सीतारमण जी ने बताया no U turn on pension scheme, U P S only made choice driven F M. यानी इन्होंने बताया कि जो हमने यूनिफाइड पेंशन स्कीम लागू करी वो बहुत ही एक अच्छी स्कीम है। कांग्रेस सरकार तो हमेशा पलटवार करती है, कुछ ना कुछ बोलती रहती है, लेकिन हम इसके बारे में चिंता नहीं करेंगे। हमने ओल्ड पेंशन स्कीम के तवज पर जो यू पी एस लागू करी है वो एक अच्छी स्कीम है और यू पी एस में पेंशनर्स को, सरकारी कर्मचारियों को ऑप्शन भी मिलेगा, या तो वो एन पी एस में आए या फिर वो यूनिफाइड पेंशन स्कीम में आए। इन्होंने दोस्तों अच्छी स्कीम बताई है यू पी एस की, यूनिफाइड पेंशन स्कीम के बारे में, और इन्होंने कहा है कि जो यू पी एस है हम उसे बंद नहीं करेंगे। जो यूनिफाइड पेंशन स्कीम हम लाए हैं उसे ना ही हम बंद करेंगे और ना ही हम ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू करेंगे, क्योंकि जो यू पी एस है वो कहीं ना कहीं मिलती जुलती है ओल्ड पेंशन स्कीम के समान। ऐसा दोस्तों इन्होंने यहां पे बताया है। और दोस्तों धीरे धीरे जो सरकारी कर्मचारी हैं और पेंशनर्स हैं वो ज्यादातर यू पी एस को ही चुनेंगे, यूनिफाइड पेंशन स्कीम को ही वो चुनेंगे, उसमें ही उनको ज्यादा फायदा मिलेगा, ऐसा दोस्तों इन्होंने बताया है। बंद करने का दोस्तों यहां पे कोई प्लानिंग नहीं है सरकार की, ना ही वो ओल्ड पेंशन स्कीम लाएगी और ना ही यू पी एस को वो बंद करेगी। यू पी एस को ही सब पेंशनर और सरकारी कर्मचारी चुनेंगे, ऐसा इनका कहना है, क्योंकि ये आगे चलकर एक सक्सेसफुल स्कीम साबित होगी, ऐसा इन्होंने बताया।
फिर दोस्तों आज है तीस तारीख, काफी पेंशनर को अगस्त की पेंशन मिल रही होगी, उनके पास मैसेज आना स्टार्ट हो गया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं पेंशनर को अगस्त की पेंशन मिल रही है। अगर कोई दिक्कत है, कोई परेशानी आ रही है आपको, तो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। आप कमेंट जरूर करिए कि आपको पेंशन मिली या फिर नहीं मिली अगस्त की। रेलवे के जो पेंशनर्स हैं उनको भी दोस्तों कल मिली है, कल मेरे पास कुछ मैसेज आए थे। और जो defence के पेंशनर है उनको दोस्तों आज मिल रही है। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों एक फॉर्मेट, एक फॉर्म आया है युद्ध सम्मान का पैसा लेने के लिए, पंद्रह लाख रुपए लेने के लिए। नया फॉर्मेट है दोस्तों, इसमें आप अपना service number, rank, name, date of enrolment, date of discharge, age, date of birth, address, mobile number, आपने कौन सा युद्ध पार्टिसिपेट किया था उन्नीस सौ पैंसठ का, उन्नीस सौ इकहत्तर का, अगर आपने लड़ा है तो यहाँ पे आप यस करेंगे। उसके बाद कौन सा आपके पास मेडल है, पूर्वी स्टार, पश्चिमी स्टार या फिर समर सेवा स्टार, वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। फिर कितनी आपकी प्रॉपर्टी है, या फिर आपने लास्ट पांच साल में कोई I T R file करा या नहीं करा, अपनी डिटेल्स आप मेंशन करेंगे। आपकी प्रेजेंट ऑक्यूपेशन, क्या आप अभी जॉब कर रहे हैं नहीं कर रहे, प्रेजेंट एनुअल इनकम, सालाना आपकी कितनी इनकम है वो यहाँ पे मेंशन करेंगे। यानी दोस्तों एक पूरा फॉर्मेट जारी हुआ है आर्मी के पेंशनर के लिए, जो आर्मी के पेंशनर है। आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और भेज सकते हैं, या तो आप सैनिक कल्याण विभाग में भेजें या फिर आप डी एस डब्ल्यू डिपार्टमेंट भेजें। तो दोस्तों ये फॉर्मेट नया जारी हुआ है, नीचे आप साइन कर देंगे और यहाँ पे फिर आप डेट मेंशन कर देंगे और उसके आधार पे आप ये अपनी डिटेल भर के भेज सकते हैं डिपार्टमेंट को। फिर देखेंगे कि डिपार्टमेंट उस पर कार्रवाई कर रहा है या नहीं कर रहा। लेकिन सब पेंशनर से बोला जा रहा है कि आप अपना डेटा भेजिए, सिर्फ ये बोला जा रहा है। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों एक लेटर है ए सी पी लेने के लिए, एश्योर्ड कैरियर प्रोग्रेशन का जो लाभ है वो लेने के लिए। दोस्तों जिस बेस पर आपको ए सी पी नहीं मिल रही है, जिस बेस पर आपको ए सी पी नहीं मिल रही, तो आप ये लेटर दिखाकर आप ए सी पी का फायदा ले सकते हैं। ए सी पी उन पेंशनर को मिलेगी जो सात अगस्त दो हज़ार तीन से इकतीस बारह दो हज़ार पांच के बीच में आए हैं, और सिर्फ इसमें दो ही आपको फाइनेंशियल बेनिफिट मिलते हैं, फाइनेंशियल अपग्रेडेशन मिलते हैं, एक तो नायक का, दूसरा हवलदार का। अगर आपकी सर्विस दस साल से ऊपर है तो आपको नायक का बेनिफिट मिलेगा, अगर आपकी सर्विस बीस साल से ऊपर है तो आपको फिर हवलदार का बेनिफिट मिलेगा। यानी दो फाइनेंशियल अपग्रेडेशन, पहले दस साल में और फिर दूसरे बीस साल में, नायक का और दूसरा हवलदार का। काफी इंपॉर्टेंट ये लेटर है, आप इसे मेरे से ले सकते हैं ताकि आपको कोई मना ना कर सके ए सी पी लेने के लिए। ये सिर्फ ए सी पी के लिए मैं आपको बता रहा हूं, एम ए सी पी का नहीं बता रहा हूं। एम ए सी पी का तो दो हज़ार छह के जो बाद आए हैं उन पे ही लागू होगा एम ए सी पी आठ सोलह चौबीस। ये मैं बता रहा हूं जो दो हज़ार छह से पहले आए हैं, यानी सात अगस्त दो हज़ार तीन से इकतीस बारह दो हज़ार पांच के बीच में, उनके लिए ये लेटर फायदेमंद हो सकता है।
चलते अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों मैं बात करूंगा अंडरटेकिंग की। अंडरटेकिंग आपसे स्पर्श लेता है। गलती से अगर स्पर्श आपको ज्यादा arrear दे देता है, ज्यादा पेंशन दे देता है, तो फिर स्पर्श पे ये अथॉरिटी है कि जो आपके पास ज्यादा पैसा चला गया है वो फिर वो वापस ले सके। तो स्पर्श आपसे अंडरटेकिंग पे साइन करा लेता है कि अगर गलती से आपके पास ज्यादा पैसा चला जाता है, चाहे वो पेंशन हो arrear हो, तो फिर वो आपको लौटाना पड़ेगा। तो दोस्तों ऐसी एक डिक्लेरेशन आता है स्पर्श पे, जितने भी जो नए पेंशनर्स हो गए, जो माइग्रेट हो गए हैं स्पर्श पे, तो उनको अंडरटेकिंग साइन करनी पड़ती है। बिल्कुल दोस्तों, कोई भी पेंशन डिस्बर्सिंग एजेंसी वो आपसे अंडरटेकिंग लेती है ताकि अगर आपके पास गलती से ज्यादा पैसा आ जाता है तो फिर आप उसे लौटा दें, आप मना ना करें, नहीं तो आप पे फिर पेनल्टी घोषित करी जाएगी। ऐसे दोस्तों अंडरटेकिंग का एक फॉर्म है जो भरना पड़ता है पेंशनर को। सिर्फ मैं आपको समझाने के पर्पज से बता रहा हूं ताकि दोस्तों आप अंडरटेकिंग का असली मतलब समझ जाएं कि एक्चुअल में अंडरटेकिंग क्यों लेता है कोई पेंशन डिस्बर्सिंग एजेंसी। ये इसलिए लेता है ताकि जो ज्यादा पैसा है वो आपसे फिर पेंशन डिस्बर्सिंग एजेंसी ले सके अगर गलती से आपके पास आ जाता है। चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों एक मैसेज शेयर हो रहा है जिसमें बताया जा रहा है पेंशन आयकर मुक्त होनी चाहिए, यानी पेंशन में से जो आपका टैक्स काटा जा रहा है वो नहीं कटना चाहिए, क्योंकि ये आय नहीं, जीवन भर सेवा के बदले बुढ़ापे में जीविका का साधन है। बिल्कुल दोस्तों, ये कोई आपकी सैलरी नहीं है, बल्कि जो आपने पहले जो सर्विस दान करी, यानी जो देश की सेवा करी किसी डिपार्टमेंट में काम करके, या फिर अगर आप कोई पूर्व सैनिक थे, देश की रक्षा करी, मतलब सरकार के एवज में जो आपने काम करके दिखाया, ये उसी का परिणाम स्वरूप है कि आपको पेंशन दी जा रही है। तो दोस्तों एक तरीके की आपकी आय नहीं है, जो आपने जीवन भर काम किया उसका ही ये अंशदान है जो पेंशन के रूप में आपको मिल रहा है बुढ़ापे में जब आप रिटायर होते हो। तो इस पर टैक्स नहीं कटना चाहिए, ऐसा इन्होंने बताया। यानी जो भी आपका टैक्स काटा जा रहा है भारत सरकार के द्वारा पेंशन में से, वो नहीं काटा जाना चाहिए, ऐसा दोस्तों यहां पे कहना है। आपकी क्या राय है इस पे, आप नीचे जरूर कमेंट करेगा। बिल्कुल दोस्तों, चलते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं। फिर दोस्तों मैं बात करूंगा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के आंकड़े के बारे में। जैसा आपको पता है जून का आंकड़ा आपको बहुत पहले मिल गया था, लेकिन दोस्तों आज है तीस तारीख, आज हमें मिलेगा जुलाई का ए आई सी पी आई का आंकड़ा, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का आंकड़ा। और इस आंकड़े से हमें पता लगेगा कि जनवरी दो हज़ार पच्चीस से आपका कितना परसेंट D A D R होगा। हालांकि अभी ये सिर्फ एक ही महीने का आंकड़ा होगा, इसी तरीके से हमें अगस्त का आंकड़ा, सितंबर का आंकड़ा, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के भी आंकड़े मिलेंगे। लेकिन जो आज हमें आंकड़ा मिलेगा वो मिलेगा अभी जुलाई दो हज़ार चौबीस का आंकड़ा, और इससे हमें थोड़ा बहुत आइडिया होगा कि जनवरी दो हज़ार पच्चीस से आपका कितना परसेंट D A D R होगा। जुलाई से बढ़ने वाला जो आपका D A D R है उसकी जो घोषणा है वो सितंबर अक्टूबर के आसपास होगी, सितंबर या फिर अक्टूबर के आसपास जो जुलाई से बढ़ेगा आपका D A D R. जुलाई से बढ़ने वाला जो आपका D A D R है वो होगा तिरेपन परसेंट।
तिरपन परसेंट। और उसकी घोषणा जैसा मैंने आपको बताया सितंबर या अक्टूबर में होगी। और दोस्तों जो जनवरी दो हज़ार पच्चीस से बढ़ने वाला आपका D A D R है उसके जो आंकड़े हैं वो दोस्तों आना स्टार्ट होंगे। और पहले महीने का जो आंकड़ा है जुलाई का, वो हमें आज की तारीख में देखने को मिल सकता है। अगर नहीं मिलता तो कुछ दिन बाद देखने को मिलेगा, लेकिन आज जुलाई दो हज़ार चौबीस का आंकड़ा आना है, जुलाई दो हज़ार चौबीस का कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का। देखते हैं दोस्तों ये आता या नहीं आता। फिलहाल मैंने आपको इंफॉर्मेशन दे दी। तो दोस्तों ये कुछ जानकारी थी जो मैंने आपको समझाई। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna.